हिंदू पंचांग के अनुसार 9 अगस्त को मासिक कार्तिगाई दीपम है। ये पर्व हर महीने कृतिका नक्षत्र के दिन मनाया जाता है। सनातन धर्म शास्त्रों में निहित है कि एक बार श्रेष्ठता को लेकर भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी के मध्य वाक्य युद्ध हो गया। इस युद्ध में बड़े से बड़े ऋषि मुनि और देवी देवता उपस्थित थे। जब कोई निष्कर्ष नहीं निकला, उस समय सभी महादेव के शरण में पहुँचे। भगवान शिव ने ये कहकर वाक्य युद्ध को समाप्त कर दिया कि जो मेरे ज्योत स्वरूप के शीर्ष और आदि पर पहुँचेंगे, वही श्रेष्ठ कहलाएंगे। हालांकि ब्रह्मा जी और भगवान विष्णु अंतिम बिंदु तक नहीं पहुंच सके। अतः हर महीने कृतिका नक्षत्र पर मासिक कार्तिगाई दीपम मनाया जाता है। इस दिन देवों के देव महादेव की ज्योत रूप में पूजा की जाती है। आइए तिथि, पूजा विधि एवं महत्व जानते हैं। महत्व सनातन धर्म में सावन महीने का विशेष महत्व है। इस माह में पड़ने वाले मासिक कार्तिगाई दीपम पर शिव भक्त उत्सव मनाते हैं। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने से व्यक्ति को सभी प्रकार के सांसारिक सुखों की प्राप्ति होती है। मासिक कार्तिगाई की संध्या काल में दीप जलाए जाते हैं। इससे घर में मौजूद वास्तु दोष दूर होता है। पूजा विधि मासिक कार्तिगाई के दिन ब्रह्मा बेला में उठकर भगवान शिव को प्रणाम कर दिन की शुरुआत करें। घर की साफ सफाई और दैनिक कार्यों से निवृत्त होने के पश्चात गंगाजल युक्त पानी से स्नान करें। अब आचमन कर व्रत संकल्प लें। इसके बाद सफेद रंग के कपड़े पहनकर सूर्य देव को जल का अर्घ्य दें। इस समय सुख और समृद्धि प्राप्ति हेतु कामना करें। अब पूजा गृह में गंगाजल छिड़क कर घर को शुद्ध कर एक चौकी पर शिव परिवार की तस्वीर या प्रतिमा स्थापित करें। तदोपरांत गंगाजल से भगवान शिव का अभिषेक करें और विधि पूर्वक पूजा करें। इस समय शिव चालीसा और शिव मंत्रों का जाप करें। पूजा के अंत में आरती अर्चना कर सुख और समृद्धि की कामना करें। संध्या काल में आरती अर्चना कर घर में दीपक जलाएं।